नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी अभी आई बड़ी खबर, पुरानी पेंशन बहाली पर meeting हुई खत्म, जानिए क्या हुआ और क्या लिया गया है इस meeting में फैसला। तो इससे पहले सभी सरकारी कर्मचारी और पेंशन भोगियों की न्यूज़ से हमेशा जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में जो छोटा सा नाना सा बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि आपको मिलती रहे हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। दोस्तों दोस्तों अभी अभी पुरानी पेंशन बहाली पर एक लेटेस्ट खबर निकल के आ रही है। गृह मंत्री राजनाथ सिंह से मिले सरकारी कर्मचारी, जानिए कब पूरी होगी डिमांड। दोस्तों कर्मचारियों का एक दल गृह मंत्री से भी मिला है और उन्हें अपनी मांगों के बारे में बताया है। गृह मंत्री ने कहा है कि वे इस बारे में पीएम नरेंद्र मोदी जी से बातचीत करेंगे। दोस्तों सातवें वेतन आयोग से इतर पुरानी पेंशन योजना ops लागू करने की मांग पर यूपी के लाखों राज्य कर्मचारी ने आंदोलन शुरू कर दिया है। उनकी तैयारी 21 जनवरी से जेल भरो आंदोलन शुरू करने की है। इस बीच कर्मचारियों का एक दल गृह मंत्री से भी मिला है और उन्हें अपनी मांगों के बारे में बताया है। गृह मंत्री ने कहा है कि इस बारे में पीएम नरेंद्र मोदी जी से बात करेंगे और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ से भी बात करेंगे ताकि समस्या का समाधान जल्द से जल्द निकल सके। संयुक्त संघर्ष संचालन समिति के यूपी के अध्यक्ष एसपी तिवारी ने गृह मंत्री को कर्मचारियों की पुरानी पेंशन की मांग के बारे में बताया। उन्होंने गृह मंत्री को सौंपे ज्ञापन में कहा है कि पुरानी पेंशन की मांग में कर्मचारियों के साथ यूपी के लाखों शिक्षक भी शामिल हैं। इस सरकार को इस मांग को हर हाल में स्वीकार करना होगा। तिवारी ने कहा कि गृह मंत्री को संगठन के आगामी जेल भरो आंदोलन के बारे में भी बताया। संगठन के महासचिव आर के निगम ने भी बताया कि प्रतिनिधिमंडल में शिक्षक संघ के अध्यक्ष एस फोर के प्रदेश संयोजक सुशील कुमार भी शामिल थे। एस फोर के सह संयोजक वित्त आर के वर्मा ने बताया कि गृह मंत्री से मुलाकात काफ़ी संतोषजनक रही। अगर दिल्ली सरकार ops लागू करने को तैयार है तो यूपी में भी यह संभव है। लोकसभा चुनाव से पहले लागू कराना चाहते हैं ops. जी हां दोस्तों, कर्मचारी नेताओं ने चेतावनी दी है कि वे 2019 में लोकसभा चुनाव से पहले किसी भी हाल में पुरानी पेंशन व्यवस्था को लागू कराने की कोशिश करेंगे। इस मांग को मनवाने के लिए लाखों कर्मचारी पीएम नरेंद्र मोदी जी के मन की बात कार्यक्रम तक संदेश भेजेंगे। इसके बाद भी ops लागू नहीं हुआ तो फिर 21 जनवरी से 5 फरवरी 2019 के बीच सरकारी कर्मचारी गिरफ्तारी देंगे और जेल भरो आंदोलन का रास्ता अख्तियार करेंगे। इस आंदोलन में सरकारी कर्मचारियों के साथ शिक्षक वर्ग भी शामिल होगा। तो दोस्तों ये थी पुरानी पेंशन बहाली के संदर्भ में एक बड़ी खबर। उम्मीद करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए यूजफुल रही होगी। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत। आपका दिन बहुत ही ज़्यादा शुभ रहे।